जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे आलू का डोनट जो बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इस रेसिपी को बनाने के लिए कुछ भी आपको मार्केट से लाना नहीं पड़ेगा, सब कुछ आपके किचन में अवेलेबल है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आलू का डोनट्स बनाना। तो आज मेरा थोड़ा गला ख़राब है तो आवाज़ थोड़ा चेंज आ रही होगी क्योंकि यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रहा है तो इसलिए थोड़ा गले का आवाज़ मेरा चेंज हो गया है। तो सबसे पहले हम लिए हैं उबला हुआ आलू। उबला हुआ आलू मैं पाँच ली थी, मीडियम साइज़ का आलू अच्छे से उबाल ली थी और इसे मैं अच्छे से स्मैश कर ली हूँ। आप चाहे तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। और इस तरह से आलू को अच्छे से मैं स्मैश कर ली हूँ, कहीं से भी कोई टुकड़ा नहीं छोड़ी हूँ, अच्छे से स्मैश कर ली हूँ। साथ में हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर से हमारा जो डोनट्स है वो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। और साथ में मैं एक प्याज में बारीक चॉप कर ली हूँ और मैं दो हरी मिर्च बारीक चॉप कर ली हूँ और थोड़ा सा मैं धनिया पत्ता बारीक में चॉप कर ली हूँ। सारे चीज़ को मैं आलू के साथ मिला लूँगी। तो सबसे पहले प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता मैं इसमें डाल दे रही हूँ और साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार रखिए और मैं आधी चम्मच डाल दे रही हूँ भुना हुआ जीरा। मैं पहले से भून कर पीस ली थी और आधी चम्मच चिली फ्लेक्स घर पे बनाई थी और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ और आधी से थोड़ा कम हल्दी पाउडर। मिर्च आप अपने अनुसार रखिए और आधी चम्मच चाट मसाला। और इस तरह से सारे सामग्री को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कॉर्नफ्लोर और आलू को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाले के साथ ये जो दोनों है अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरह से हाथ से ही मिक्स करें ताकि ये अच्छे से मिक्स होकर तैयार हो। तो ये देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब हम फटाफट से इसका घोल तैयार करेंगे। तो घोल तैयार करने के लिए मैं चार छोटे चम्मच से बेसन ले लेंगे। बड़ा चम्मच हो तो दो ही चम्मच ले। तो, तो मैं चार चम्मच ले ली हूँ और साथ में थोड़ा सा मैं नमक डाल दे रही हूँ। नमक दो से तीन पिंच और हल्दी भी दो से तीन पिंच ही डालें, ज़्यादा नहीं डालें, बस दो ही तीन पिंच डालना है। और इसका हम पतला घोल तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम अच्छे से घोलेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। और इस तरह से हम इसको चलाते हुए एकदम अच्छे से इसका घोल हम तैयार कर लेंगे। घोल को हम पतला ही रखेंगे, गाढ़ा नहीं रखेंगे। तो इस तरह से हम घोल को बना लिए हैं। और घोल बनाने के बाद हम ब्रेड क्रम्स बनाएँगे। तो हम ब्रेड को तोड़ लिए हैं। चार से पाँच ब्रेड को मैं अच्छे से तोड़ ली हूँ। और तोड़ने के बाद इसे हम मिक्सी जार में डालकर और एक मिनट के लिए चला लेंगे और इसे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। दरदरा सा हम बनाएँगे तो इस तरह से हम ब्रेड क्रम्स इसे बना लिए हैं। और फिर हम इसे एक प्लेट में आधा ही यूज़ करेंगे, पूरा यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि चार से पाँच चम्मच लगता है ब्रेड क्रम्स। और साथ में मैं ले ली हूँ एक कटोरी में ऑयल। ऑयल लेकर मैं हाथ में लगा लूँगी इस तरह से ताकि जब हम डोनट्स बनाएं तो हाथ में चिपके नहीं। और अब हम फटाफट से डोनट्स को बना लेंगे। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे एक लोई के बराबर में और इसे हल्का सा चिपटा करेंगे, डोनट्स के आकार में एकदम बनाएंगे और बीच में हम इसे होल कर देंगे। तो इस तरह से हम फिंगर्स डाल के अच्छे से होल कर देंगे।
और एकदम डोनट्स जैसा इसको हम तैयार करेंगे। क्योंकि हम आलू का डोनट्स ही तो बना रहे हैं तो इस तरह से हम आलू का डोनट्स बना के तैयार करेंगे। ये देखिए कितने सुंदर से चिकना हमारा डोनट्स बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरह से मैं आपको एक और बना के दिखा दे रही हूँ। तो हम थोड़ा पोर्शन हाथ में लेंगे और इसे हम गोल करेंगे और गोल करते हुए इसे हम चिपटा करके होल कर लेंगे। और इसी तरह से सारे डोनट्स को हम बना के तैयार करेंगे। आप इसे बच्चों के लिए बनाइए, बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं ये रेसिपी। और इस तरह से आप घर पे मेहमान आ जाए या फिर किटी पार्टी या फिर बच्चों के पार्टी के लिए बना कर ये डोनट्स तैयार कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होता है और फटाफट से बनकर भी तैयार हो जाता है। तो इस तरह से हम सारे डोनट्स को बना लिए हैं। तो अब हम डोनट्स को फ्राई कर लेंगे। तो हम घोल को एक बार अच्छे से चला ले रही हूँ क्योंकि नीचे बेसन बैठ जाता है तो इसलिए हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद एक एक डोनट को हम घोल में डालेंगे और इस तरह से घोल में डालकर इसे अच्छे से डीप करके उलटते पलटते चारों तरफ़ से घोल में डीप कर लेंगे। उसके बाद हम इसे निकालेंगे और ब्रेड क्रम्स में डालकर अच्छे से ब्रेड क्रम्स से कोटिंग कर लेंगे। चारों तरफ़ से इसे अच्छे से लपेट लपेट कर इसका कोटिंग करेंगे। देखिए कितने अच्छे से हमारा तैयार हो गया है डोनट्स बनकर और उतना ही क्रिस्पी ये बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से हम एक एक करके डोनट्स बनाएँगे। तो हम एक एक डोनट्स को उठाएँगे, घोल में डालेंगे और ब्रेड क्रम्स में डालकर अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। और सारे डोनट्स को इसी तरह से हम घोल में डालकर अच्छे से कोटिंग कर लेंगे और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो एक एक डोनट्स को इसी तरह से करना है, एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता है डोनट्स। और इस देखिए कितना परफेक्ट तरीके से बनकर ये तैयार हो गया है और देखने में भी उतना ही सुंदर लगता है, खाने में उतना ही टेस्टी। तो फिर हम इसे फटाफट से फ्राई करेंगे। तो हम कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं, आप चाहे तो फ्राई पैन में भी डाल के इसे फ्राई कर सकते हैं। तो मैं कढ़ाई में तेल डालती हूँ और जब तेल गर्म हो जाएगा, धुआँ आने लगेगा तो फिर हम इसमें एक एक करके डोनट्स को डालेंगे और आँच का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे ताकि अंदर तक एकदम अच्छे से क्रिस्पी बनकर हमारा डोनट्स तैयार हो। तो इस तरह से उलटते पलटते हम डोनट्स को पकाएँगे और आँच का फ्लेम हम मीडियम हाई पे रखेंगे और हम अलटते पलटते इसको सेक लेंगे अच्छे से। और जब हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमारा डोनट्स जो है बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमारा डोनट्स अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो हम फिर एक एक करके तेल को ड्रेन करते हुए इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे डोनट्स को हम फ्राई कर लेंगे। एकदम से क्रिस्पी करारा अंदर तक ये बनकर तैयार होता है। आप चाहे तो इसमें चीज़ पनीर भी डालकर भी इसे बना सकते हैं और भी टेस्टी लगता है। तो इस तरह से हम एक एक करके सारे डोनट्स को हम बना लेंगे। और ये देखिए सारे डोनट्स जो है हमारे फ्राई हो चुके हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन किए हैं, एकदम अच्छा कलर आया है हमारा फ्राई होके।
और कहीं से टूटा फूटा नहीं और अच्छे से फ्राई भी हो गया है और एकदम क्रिस्पी करारा ये बनकर तैयार हुआ है। मैं इसे तोड़कर आपको दिखाती हूँ। एकदम परफेक्ट तरीके से ये फ्राई हो चुका है और एकदम से टेस्टी बनकर रेडी हुआ है। आप इसे पुदीने के चटनी, टमाटो केचप के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना प्लीज़ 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 नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में डोनट बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं मिलूँगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।